Hello guys, welcome back to my channel Pammi beauty world. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी नोज़ हेयर वैक्सिंग का प्रोसीजर। और गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आपको मेरे चैनल पर पार्लर में जो भी काम होता है उन सब टॉपिक से रिलेटेड वीडियो मिल जाएंगी, जैसे थ्रेडिंग, ब्लीच, फेशियल, वैक्सिंग और वैक्सिंग से रिलेटेड तो लॉट्स ऑफ वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएंगी। Nose hair cutting, nose massage, nose hair waxing, nose से रिलेटेड भी मैंने काफ़ी सारी वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड कर रखी हैं। और गाइस, अगर आपने मेरे चैनल की वीडियो अभी तक नहीं देखी तो प्लीज़ मेरे चैनल पर विजिट करें। और अगर आपको मेरे चैनल की video useful, interesting and knowledgeful लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। गाइज, नोज़ के अनवांटेड हेयर्स को रिमूव करने के लिए मैंने यूज़ की है रिका की ब्राज़ीलियन वैक्स, जो कि one of the best wax है। अगर आप किसी अच्छी वैक्स के बारे में सोच रहे हैं तो नोज़ के हेयर रिमूव करने के लिए आपने हमेशा रिका की ब्राज़ीलियन वैक्स का यूज़ करना है। वैक्स को हीटर में डालकर गर्म कर लिया था, फिर वुडन स्टिक पर मैंने वैक्स को लिया है।
नोज़ को होल्ड करेंगे ऐसे करके स्टिक को अंदर ले जाएंगे और प्रेस कर
ध्यान रहे आपकी जो वैक्स है ज़्यादा टपकनी नहीं चाहिए, अदरवाइज स्किन क्लाइंट की बर्न हो सकती है। नोज़ के अंदर आपने वैक्स की स्टिक को ले जाना है, अच्छे से घुमाना है और अच्छे से प्रेस कर देना है। फिर आपने इस वैक्स को ड्राई होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है।
ये ऐसे
फिर छू कर चेक करें, जब आपको लगता है कि वैक्स ड्राई हो गई है तो नोज़ को होल्ड करते हुए आपने बाहर की साइड स्टिक को पुल कर देना है।
एंड कॉर्नर पे चिन को ऐसे स्टिक को बाहर की साइड पुल कर।
देखिए कितने अच्छे तरीके से इनके हेयर रिमूव हो गए हैं। अब दूसरी साइड भी हम इसी प्रोसीजर से इनके हेयर रिमूव करेंगे।
अब हम दूसरी साइड के करेंगे।
और गाइस, अगर आपके क्लाइंट के कुछ हेयर रह भी जाते हैं तो आप इस वैक्स को दोबारा भी लगा सकते हैं, यानी कि और वैक्स लेके दोबारा लगा ले, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता।
थोड़ा सा ऐसे करवाएंगे, हल्का सा और फिर इसके साइड पे जाना है, अंदर लेके जाएंगे, घुमाएंगे एंड प्रेस
नोज़ हेयर वैक्सिंग से क्या होता है, हेयर जो होते हैं जड़ से रिमूव हो जाते हैं, काफ़ी लेट आते हैं। अगर किसी की हैवी ग्रोथ है तो उसको धीरे धीरे ग्रोथ कम होने में भी हेल्प मिल जाती है, हेयर गेन कम हो जाता है।
को होल्ड करेंगे थोड़ा सा एंड बाहर की साइड पुल कर।
अगर आपको लगता है कि नोज़ हेयर वैक्सिंग करवाने के बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप रेगुलर नोज़ हेयर वैक्सिंग करवा सकते हैं।
देखिए
पर अगर आपको वैक्सिंग करवाने के बाद लगता है कि मुझे कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप नोज़ हेयर वैक्सिंग ना करवाएं। आप नोज़ के हेयर रिमूव करने के लिए नोज़ hair cutting भी करवा सकते हैं। देखिए प्रॉपर तरीके से इनके बिल्कुल नीट एंड क्लीन नोज़ हो चुकी है, सारे के सारे हेयर इन्होंने रिमूव करवाए थे। उसके बाद आपने कभी भी नोज़ में कोई फ्रेगनेंस वाला ऑयल वगैरह नहीं लगाना, ना ही मॉइस्चराइज़र लगाना है। आप हमेशा यूज़ करेंगे कोकोनट ऑयल का। कोकोनट ऑयल का यूज़ करने से क्लाइंट की स्किन में रिलैक्स हो जाता है। और गाइज, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें एंड बेल आइकन को भी प्रेस करें।
वो ये भी नहीं देखती कि ये रह गया वो रह गया।
तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye, thanks for watching. तो देखिए नोज़ के हेयर रिमूव हो गए हैं, कोकोनट ऑयल जिस तरीके से लगा रहे हैं वह भी हम आपको दिखाते हैं।
एक बार फोन थोड़ा सा कोई।
प्रॉपर तरीके से हमने इसमें लगा दिया है। तो चलिए, thank you so much.